फाइनली मेरे रूम की इस दीवार के सामने बैठकर वीडियो बनाने का मौका मिल ही गया। <laughs> और कैसे, क्या हालचाल? तो मैं अपनी इंट्रोवर्ट लाइफ में खुशी से बैठकर अपने लैपटॉप पर जेनशिन इम्पैक्ट खेल रहा था कि तभी मेरा भाई हार्दिक हमारा जो लेटेस्ट रिलीज़ है ब्लू एंड ग्रे उसको प्रमोट करने की एक स्कीम लेके आता है। AURA 5 20 से 23 मार्च तक AIIMS Jodhpur में कंडक्ट हुआ था एक फेस्ट, जिसमें कैसे जाना है जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक देखना, बीच में कहीं बताया मैंने, जिसका पता नहीं कहाँ से पता चला उसको, पर वहाँ पे ड्यूट सिंगिंग का कंपटीशन हो रहा था and he propose that we should take part in it. हम वहाँ पर अर्ली इन द मॉर्निंग पहुँच गए थे और क्या जगह थी यार, क्लासरूम ऑफ इलाइट की स्कूल की याद दिला दी थी भाई, अयानो को जी बनने का मन करने लगा। तो हम लोग फाइनली एम्पी थिएटर पहुँचे, बट हिंदुस्तान की प्रथा का आदर करते हुए पूरा पूरा इवेंट ही लेट स्टार्ट होने वाला था। फाइनली इवेंट शुरू हुआ और एक परी आई, I mean I mean host I. I am not gonna lie, वो परी थी, आई I mean mean, मैं सिम्प नहीं कर रहा, but you know she is wife material types. <clears throat> तो फिर हमारी performance शुरू हुई, हालांकि क्राउड इतना ज़्यादा नहीं था पर अच्छी गई performance. उसके बाद हम लोग बी आर पंचिन कराने के लिए गए और दूसरे कॉलेजेस की काफ़ी सारी नारियाँ आने लगी और उनको देखकर मेरे दोस्तों की आंखें तो खुली की खुली रह गई, मेरी नहीं।
झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो।
आई I mean mean, थी काफ़ी सुंदर लड़कियाँ, पर मेरा दिल अभी भी परी के पास था। <clears throat> शाम तक हालांकि चीज़ें काफ़ी बदलने लगी, धीरे धीरे एक्साइटमेंट बढ़ी और भाई क्यों नहीं बढ़ेगी, it is like a dream जो कि हर एक ट्वेल्थ पास देखता है। Finally it was getting real. कुछ देर के लिए ही सही पर मुझे भी लगने लगा कि I am part of this tribe. तो वहाँ आस पास पड़े हुए डेकोरेटिव्स जो कि बाय द वे कुछ स्टूडेंट्स नहीं बनाए थे, आई I mean mean, कैसे टाइम मिल गया यार नीट की तैयारी करते हुए तुम्हें इतना आर्टिस्टिक होने का। उससे याद आया यहाँ पर जो भी परफॉर्मेंसेज हुई थी ना, बाप रे सेवेंटी परसेंट नहीं होती तो ही अच्छा होता। AIIMS students are allowed to roast me in the comments. तुम लोगों के लिए रिस्पेक्ट है, नीट क्रैक करके तुम लोग यहाँ पर आए हो, वेरी गुड। बट यार गाना, नाचना और रैप करने में तुम ठीक भी नहीं हो तो मत करो। वैसे कुछ भी कहो, बच्चे आगे काफ़ी कॉन्फिडेंट थे तो उसके लिए full marks. I guess two three P M तक चला होगा एम्पी थिएटर में वो नाच गाना। फिर उसके बाद हम लोग गए मेस में खाना खाने के लिए। भाई first time real canteen in such a big college, इतना प्राउड फील हुआ कि इन्वायरमेंट में कितनी बार सोचा मैंने कि काश थोड़ा और पढ़ लेता तो मैं भी किसी आईआईटी वगैरह में ऐसी लाइफ जी रहा होता। मेस का खाना इतना बुरा भी नहीं था, आई I mean mean, हम लोग वैसे भी एक्सपीरियंस के लिए गए थे।
अब फाइनली हम आ गए DAY1 की इवनिंग पर। हार्दिक का एक दोस्त हमारे साथ चला था जिसको मिस्टीरियस गाय बनने का बड़ा शौक है, तो हम उसको इस वीडियो में टोपीबाज बोलेंगे। उस बंदे को शाम को कॉन्सर्ट में जाना था और दिन भर उसके साथ घूमकर मुझे ये बात समझ में आ गई थी कि उसको पैसे खर्च करने में बहुत दिक्कत होती है। So what he did was really unimaginable. भाई सच में लोगों के पास गया, एक झाड़ू का तिनका लेके और एक अजीब सा चैलेंज दिया, एंड टू माय सरप्राइज उसने काफ़ी पैसे भी जुटा लिए यार। मैंने कुछ वीडियोस बनाई थी उसकी, तो ये यहाँ पे थोड़ी सी डाल दूंगा। फिर उसके बाद में मैंने स्पीड dating नाम के एक इवेंट में पार्टिसिपेट किया। मेरा गोल था कि मैं मेरे फेक कॉन्फिडेंस को लेकर ज़्यादा से ज़्यादा लड़कियों से इंटरेक्ट कर पाऊँ और उनसे डाटा कलेक्ट कर पाऊँ। You know वो रील्स rate me out of ten वाला सीन। पर एक लड़की ने मुझसे पूछ लिया कि क्या भाई वैलिडेशन चाहिए क्या। I mean she was kind right. उसकी बात सुनने के बाद में मेरा कॉन्फिडेंस, फिर वहाँ पर कॉन्सर्ट शुरू हुआ। मेरे पास पास नहीं था तो हम घर के लिए निकले। जब मैं वहाँ से निकला था ना, I still felt like I was part of the tribe, but as I reached home मेरा वो खूबसूरत सपना टूट गया। ऑल्सो एक लड़की जिसने मुझसे मेरा इंस्टाग्राम मांगा था, उसने बाद में मुझे कहा कि उसको उस कॉलेज में ही किसी को डेट करना है। I mean a valid point to reject. I mean आप इतनी मेहनत करके कॉलेज में जाते हो और फिर उस कॉलेज में जाकर भी आप कॉलेज रोमांस एक्सपीरियंस नहीं करते तो क्या फ़ायदा। स्पीड dating के टाइम पर काफ़ी सारे लड़के बेचारे, सच में बेचारे, आई मीन एक लड़के के सर के पीछे से बाल उड़ रहे थे। जब मैंने उससे बात की तो इट टर्न्स आउट कि वो मुझसे भी ज़्यादा छोटा था, बड़े चश्मे लगा रखे थे उसने। फिर एक दूसरे बंदे से बात की, उसके बाल सफ़ेद हो रहे थे। ऐसा समझो जितनी खूबसूरत लड़कियाँ उतने ही बेचारे लौंडे। स्पीड dating ने उनकी हेल्प की होगी लड़कियों से इंटरेक्ट करने में, बट वो उसको लर्निंग एक्सपीरियंस की तरह नहीं ले रहे होंगे। भाइयों को बहुत भारी रिजेक्शन फेस करने पड़े होंगे। बेचारे लड़के लिटरली पजामा टी शर्ट में आए हुए थे वहाँ पे। रातें काली हो गई इस कॉलेज में आने के लिए, पर नो। हालांकि काफ़ी लड़कियाँ भी कमिटेड थी और सिर्फ वैलिडेशन के लिए इस इवेंट में पार्टिसिपेट कर रही थी। कंटिन्यू विद द स्टोरी, मैं घर आया। अब खूबसूरत सपना टूट चुका था तो दर्द भी होगा। मुझे काफ़ी दिक्कत हुई रियलिटी को हजम करने में। I mean I come from this and I thought I belong here. काफ़ी बड़ा गैप है राइट, जो मैं सिर्फ अच्छे कपड़े और कॉन्फिडेंस से शायद नहीं भर पाऊँ, पैसे से शायद भर जाए, पर ये गैप कम करना क्यों है, क्यों मुझे नहीं पता। पर ये जानता था कि मुझे वहाँ पर किसी को जवाब देना है, हाँ वो वैलिडेशन वाली को। तो मैं नेक्स्ट डे फिर गया, नहीं मिली। ऊपर से जो परी मिली थी वो भी कमिटेड निकली। दिल टूट गया ब्रो। उसके बाद भाई साहब we played beg borrow steal. उसमें जो चीज़ें उन्होंने मांगी है ना भाई, हॉस्टल डेज, मिक्स मैच, छिछोरे, उन सबको तो ऐसे ही ऑब्सीन कहते हैं। असली कॉलेज में हाल और ज़्यादा बुरे हैं। I mean I can't tell you. पर इसमें भी हम हार गए। हताश और निराशा के साथ 70 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से मैं मेरे घर दौड़ा। That was the end of day two. Day three पर मैं गया ही नहीं। इस पूरी वीडियो में मेरे बालों की ऐसी तैसी हो रखी है, तो मेरे बालों के बारे में हम बात नहीं करेंगे। उसके अलावा मेरे बालों को छोड़ के किसी भी चीज़ पर कमेंट कर देना वीडियो के एंड में। चलो। डे फोर, वो दिन जब हमें मिलने वाला था हमारी मेहनत का इनाम और हमारे एक खूबसूरत सपने का कंक्लूजन। और कल मैंने बोला था मेरे बाल अच्छे नहीं लग रहे हैं, तो आज मेरे बाल देखो। आज तो यहाँ पे सिर्फ मैं ही मैं दिख रहा हूँ, चारों तरफ मैं ही था और मैं ही रहूँगा और कोई भी नहीं रहने वाला यहाँ पे। हम लोग वहाँ पहुँचे तो नुक्कड़ नाटक शुरू हुआ था एंड we enjoyed the नुक्कड़ नाटक, जो कि थर्ड जेंडर पे था। वहाँ ऑडियंस भाई साहब सारे डार्क ह्यूमर वाले ही थे जैसे। <laughs> आई वोंट से मच क्योंकि अकेला बोलूँगा तो विवाद हो जाएगा। फिर ऑडिटोरियम में काफ़ी देर गाने सुनने के बाद it was our turn to receive the reward.
Let's applaud Hardik and Vyom. They are the runner-up for duet singing category.
चलो अब इसको यहाँ पे रख देता हूँ। I know मैं ज़्यादा डिटेल्स में नहीं गया क्योंकि इन सारे इंसिडेंट्स को थोड़ा सा ट्विस्ट करके मैं मेरी book all aspects of love में लिखने वाला हूँ, तो इसीलिए यहाँ पर ज़्यादा कुछ रिवील नहीं करूँगा। तुमको अगर नहीं पता तो मैं बता दूँ कि मैं एक मैथमेटिक्स स्टूडेंट हूँ और मैंने दो डिग्री ले रखी है, जिसमें अगर चाइल्ड साइकोलॉजी को निकाल दूँ तो मेडिकल कॉलेज वाला एक भी सब्जेक्ट नहीं है। एक मिनट, साइकोलॉजी होता है वहाँ पे? For four days at least I have lived three percent of medico's life. हाँ, मुझे वहाँ कोई डेट नहीं मिली, पर उन लड़कियों से हुए इंटरेक्शन ने मुझे बहुत कुछ सिखाया। Some of that is I roamed in this place और medical hub, learned a thing or two from everyone. Experiences so beautiful I felt alive. For a time in my life, I believe I thrived. Find beauty and see with lust, you'll stay simp. Find beauty, pick them up, and you can be a pimp. Find beauty and act Sigma, you can be a dove. But find beauty and friendship and you might fall in love. तुम भी जा सकते हो, अगले साल चले जाना, पर तुम एक कॉलेज के स्टूडेंट होने चाहिए। टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाइड, तो ढंग से पढ़ के जाना। तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो और तुमसे मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में।